नमस्ते दोस्तों, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम डेली Current Affairs सीरीज से सेवेंथ और एट्थ फरवरी के Current Affairs को स्टडी करेंगे। अगर आप इस वीडियो लेक्चर का पीडीएफ चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक रखी हुई है मेरे Telegram Channel की, उसे ज्वाइन कीजिए, वहां पे आपको डेली वीडियो के पीडीएफ मिलते रहेंगे। उसी के साथ साथ आपको अगर एमसीक्यूज भी सॉल्व करने हैं तो इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो के एंड में हम लोग इस टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए आज के लेक्चर की शुरुआत करें। सो, जो हमें सेवन फरवरी के सबसे पहले Current Affairs देखने मिल रहे हैं वो है यूसीसी को लेके, यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये तो वर्ड आपने सबसे पहले पहले भी सुना होगा आई मीन, और इसका सिलेबस जाता है इंडियन पॉलिटी से। रिसेंटली यूनिफॉर्म सिविल कोड की एक ड्राफ्ट रिपोर्ट अप्रूव की है उत्तराखंड कैबिनेट ने। तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि जो स्टेट असेंबली है वहाँ पे इसे बिल की तरह रखा गया था, हम कहेंगे कि एनैक्टमेंट के लिए, यानी इसे पास करने के लिए। तो अब ये यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है ये न्यूज़ में आ गया। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड होता क्या है ये देखते हैं। यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी जो भी लॉ रहेंगे वो हर सिटीजन को एक जैसे लागू किए जाएंगे, यानी हम कहेंगे रिलीजन वाइज लागू नहीं किए जाएंगे, अप्लाई नहीं किए जाएंगे। तो without taking into consideration the religion, यानी हिंदुओं के लिए भी वही लॉ, मुस्लिम्स के लिए भी वही लॉ, सबके लिए एक ही लॉ रहेंगे, उसको यूनिफॉर्म सिविल कोड कहा जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन के ये आर्टिकल नंबर 44 में दिया है, उसमें ये कहा गया है कि स्टेट जो होता है उसे अपने सिटीजन्स को यूनिफॉर्म सिविल कोड देना चाहिए। तो यूसीसी आपको पढ़ के रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में रहेगा। आर्टिकल 44 में जो दिया है वो यहाँ पे टेक्स्ट लिखी हुई है। उसके साथ साथ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में अगर जाए तो सुप्रीम कोर्ट होते उन्होंने पहली बार पार्लियामेंट को डायरेक्ट किया था कि वो यूसीसी को फ्रेम करे, और वो जो केस है उसका नाम था Mohammad Ahmad Khan versus Shahbano Begum in year 1985। ये यहाँ पे होते हुए दिखता है। दूसरी बात यहाँ पे है कि शाहबानो जो होती है वो क्लेम करती है, इस केस में मेंटेनेंस क्लेम करती है अपने हस्बैंड से अंडर सेक्शन 125। आप जानते हैं कि ये मुस्लिम थी, अब मुस्लिम लॉ तो कोडिफाई नहीं हुआ था, बट शाहबानो ने कहा कि मुझे भी मेंटेनेंस चाहिए अपने हस्बैंड से। तो हम कहेंगे कि उन वो जो शाहबानो थे उनको कहीं ना कहीं ट्रिपल तलाक दिया था उनके हस्बैंड ने, तो इसलिए उन्होंने कहा था कि मुझे मेंटेनेंस चाहिए। अब हुआ क्या कि सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट को तो कहा कि यहाँ मेंटेनेंस मिलना चाहिए मुस्लिम वुमेन को, बट जो गवर्नमेंट थी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन था शाहबानो केस में उसे ओवरटर्न कर दिया। यानी गवर्नमेंट ने एक Muslim women right to protection on divorce act 1986 को पास कर दिया, जिस कारण मुस्लिम वुमेन जो थी उनको मेंटेनेंस जो मिलने वाला था सेक्शन 125 के अंडर वो यहाँ पे नहीं मिल पाया। अब यूसीसी की अगर बात करें तो हमें यूनिफॉर्म सिविल कोड की ज़रूरत क्यों है। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि जेंडर जस्टिस, यानी जो भी पर्सनल लॉ है हर रिलीजन में, मैं ये नहीं कहूँगा सिर्फ मुस्लिम्स में या हिंदू में, ऑलमोस्ट हर रिलीजन में देखा गया तो ये डिस्क्रिमिनेटरी है टूवर्ड्स वुमेन। वुमेन को उतने राइट्स रिलीजन ने नहीं दिए जितने मेल को दिए हुए। मेन जो होते हैं यूजुअली उनको अपर प्रेफरेंशियल स्टेटस मिला है, हम कहेंगे कि उनका स्टेटस अपर ही रहा है हमेशा मेल का। और सक्सेशन की बात हो, यानी अगर डेथ के बाद प्रॉपर्टी मिलने की बात हो, इनहेरिटेंस की बात हो, तो ये भी चीज़ें लड़कियों को बहुत सारे रिलीजन में नहीं मिलती है। मुस्लिम मेन जो होते हैं उनको अलाउ किया गया है कि वो मल्टीपल शादियां कर सकते हैं, मल्टीपल वाइफ्स रख सकते हैं, बट वुमेन जो होती है उनको मल्टीपल हस्बैंड रखने का मौका यहाँ, यानी हम कहेंगे राइट यहाँ नहीं दिया गया है। इवन आफ्टर 2005 का अमेंडमेंट हुआ था हिंदू सक्सेशन एक्ट में, वुमेन जो होती है उनको फिर भी हस्बैंड के फैमिली का ही पार्ट माना जाता है शादी के बाद, और लड़कों को नहीं तो लड़की को ही लड़के के जो फैमिली उसका पार्ट बनना होगा शादी के बाद। ये भी एक डिस्क्रिमिनेटरी स्टेप आपको देखने मिलता है। सो हम कहेंगे कि इन केस एक हिंदू विडो जो होती है उसकी डेथ हो जाती है विदाउट एनी here, या फिर उसकी जो विल होती है, यानी उसका कोई भी हेयर नहीं है, यानी उसके प्रॉपर्टी का उसका कोई बेटा नहीं है, कुछ नहीं है जिसके नाम पे प्रॉपर्टी हो सकती है, तो उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी है वो ऑटोमेटिकली उसके हस्बैंड के फैमिली को मिल जाती है, यानी वो उसके फैमिली को ना मिलते हुए हस्बैंड के फैमिली को मिल जाती है। ये भी आपको पता चलता है अगर हिंदू विधवा की डेथ होती है, यानी हिंदू विधवा रहेगी यानी उसको हस्बैंड तो नहीं है बट उसको कोई बेटा बेटी भी नहीं है अगर, यानी लीगल हेयर्स नहीं है, तो वो किसको मिल जाएगी, वो मिल जाएगी उसके हस्बैंड के फैमिली को। तो यही है, यानी मेन फादर जो होते हैं उनको नेचुरल गार्डियन ही माना जाता है। हर बार हम कहेंगे कि Hindu minority and guardianship act के चलते नेचुरल गार्डियन जो भी रहेंगे वो मेन ही रहेगा, हमेशा फादर ही रहेगा। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड हमेशा देखता है कि जेंडर जस्टिस जो है ये मिलना चाहिए मेन और वुमेन को, तो ये यूनिफॉर्म सिविल कोड कर सकता है। दूसरा है नेशनल यूनिटी। अगर सबका रिलीज सबका लॉ एक रहा तो इंडिया में नेशनल यूनिटी बन सकती है। यूनिफाइड पर्सनल लॉ जो है जिसमें आप जेंडर नहीं देखोगे, कास्ट नहीं देखोगे, क्रीड नहीं देखोगे, ये सब नहीं देखोगे तो अपने आप नेशनल यूनिटी आएंगी और सॉलिडेरिटी आएगी, सब लोग एक के फीलिंग के साथ यहाँ रहना शुरू करेंगे। अगली बात है सिंप्लीफिकेशन ऑफ लॉ। हम कहेंगे कि जब भी लॉ की बात की जाए तो हर धर्म के लिए जब अलग अलग लॉ देखने मिलते हैं तो ये काफ़ी अलग से एक बात हो जाती है, काफ़ी ओवरलैपिंग है लॉज में। और डिफरेंट पर्सनल लॉज जो होते हैं उसको इंडिया में प्रैक्टिस किया जाता है। जैसे हिंदू पर्सनल लॉ एक अलग से है, इसको कोडिफाई किया गया था चार बिल में। एक होता है हिंदू मैरिज एक्ट, दूसरा था Hindu succession act. Hindu marriage act के चलते शादियां कैसी होगी और ये सब यहाँ बताया गया था। हिंदू सक्सेशन एक्ट के चलते प्रॉपर्टी का हिस्सा किस तरह से किसको मिलेगा ये बताया गया था। Hindu minority and guardianship act में माइनॉरिटी को लेके या फिर जो माइनर है हिंदू उनको लेके या उनके गार्डियन कौन रहेंगे ये यहाँ बताया जाता है। Hindu adoption and maintenance act में वही है कि आप एडॉप्शन कैसे कर सकते हैं या फिर अडॉप्ट कैसे कर सकते हैं या फिर मेंटेनेंस आपको किस तरह से मिल सकता है, जैसे डिवोर्स के बाद एंड ऑल, ये सब बातें यहाँ पे कही गई है। तो ये हिंदू लॉ तो कोडिफाई हो गया। हिंदू जो होते हैं उसमें उन्होंने कहा कि सिख आते हैं, जैन आते हैं और बुद्धिस्ट भी आते हैं, यानी सबके ऊपर ये जो लॉ होते हैं ये अप्लीकेबल तो हो गए। ये लॉ को कोडिफाई किया था पार्लियामेंट ने 1956 में, बट मुस्लिम के जो पर्सनल लॉज है वो अलग है। 1939 का जो एक्ट होता है जो ब्रिटिश ने एनैक्ट किया था उसमें पर्सनल लॉज जो थे मुस्लिम के, जैसे हम कहेंगे शरिया के अकॉर्डिंग ही गवर्न किए जाते थे, यानी कुरान शरीफ जो है या फिर शरिया जो है, जो इस्लामिक लॉ है उसी के अंडर चलाए जाते हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ शरिया एक्ट 1937 में बनाई गई।
और इसमें कहीं ना कहीं पांच प्रोविजन डाले गए। पांच प्रोविजन में मैरिज के प्रोविजन है, डिवोर्स के प्रोविजन है, बच्चे किसको मिलेंगे या बच्चों को प्रॉपर्टी किस तरह से मिलेगी, या हम कहेंगे इंटरस्टेट सक्सेशन, यानी आपका कोई अगर नहीं है आपके बाद हियर और आपकी डेथ हो जाती है तो वो प्रॉपर्टी किसको मिलेगी, कैसे मिलेगी, ये सब भी बताया जाता है। या फिर मैरिज जो है उसकी हम कहेंगे उसका डिसोल्यूशन कैसे हो सकता है, यानी डिवोर्स कैसा हो सकता है, ये भी चीज़ें मुस्लिम पर्सनल लॉ में यहाँ पे 1937 में बताई गई थी। बट हर चीज़ शरिया के अकॉर्डिंग थी और इसमें कोई भी फिर मॉडर्नाइजेशन आपको देखने नहीं मिला। अगला है सेक्युलर लॉ। सेक्युलर लॉ की बात करें तो ये हम कहेंगे कि जितने भी लॉ है ये रिलीजन को एक तरह से एक बांध के रखते हैं, यानी रिलीजन को ये अलग नहीं कर पाएंगे। तो ये जितने भी लॉ है, जैसे स्पेशल मैरिज एक्ट है जिसमें इंटर रिलीजन मैरिजेस अलाउड है, गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट है, इसमें गार्डियन की ड्यूटीज़ बताई गई, आप किसी भी रिलीजन के रहो। तो ऐसे कुछ सेक्युलर लॉज है जो कहीं ना कहीं हमको एक रहने की फीलिंग देते रहते हैं। बाकी लॉज की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में मोर देन 200 ट्राइब्स है जिनके अप अपने अलग अलग कस्टमरी लॉ है, सबके अलग अलग। Apart from it different personal law जो है जैसे क्रिश्चियन और ज्यूज के वो भी अलग हैं। तो इसीलिए हम कहेंगे यूसीसी जो है, यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है, वो सिंप्लीफाई कर देगा हर लॉ को एक स्टैंडर्ड में, और हमें बहुत अच्छा एक ऑप्शन मिलेगा कि हम सब एक ही लॉ के अंडर मिलजुल के रह सके। तो ये जो करंट अफेयर था, जो हम कहेंगे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर था, इसका सोर्स था टाइम्स ऑफ इंडिया। आगे हम चलते हैं दूसरे करंट अफेयर की तरफ। दूसरा करंट अफेयर है inclusive education for disabled at secondary level IEDSS scheme को लेके। इसका सिलेबस जाता है गवर्नमेंट स्कीम में। रिसेंटली क्या हुआ है कि जो कर्नाटक की गवर्नमेंट थी उन्होंने सस्पेंड कर दिया पांच ऑफिसर्स को, हम कहेंगे कि जो अपनी ड्यूटी पूरी नहीं कर रहे थे इंप्लीमेंट करने की inclusive education for disabled at secondary education scheme के ऊपर अपनी ड्यूटी पूरी नहीं कर रहे थे, इसलिए जो स्कीम है ये भी न्यूज़ में आ गई। इनके खिलाफ एक एफआईआर रजिस्टर किया गया। एफआईआर जो है वो तो 56 ऑफिशियल्स के आ, हम कहेंगे अगेंस्ट रजिस्टर किया गया और 22 एनजीओ के खिलाफ किया गया। अब ये स्कीम है क्या, ये देख लेते हैं। ये स्कीम जो होती है इसे लॉन्च किया गया था 2009-2010 में। देखा गया तो ये मिनिस्ट्री जिस मिनिस्ट्री के अंडर आती है वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, और यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स हैं विद डिसेबिलिटीज़, यानी जो हैंडीकैप्ड है या फिर डिसेबल्ड स्टूडेंट्स हैं, उनको कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि एजुकेशन लेने का यहाँ मौका मिलता है। यानी हम कहेंगे to pursue further 4 years of secondary schooling, यानी जब अपने वो 8 साल कंप्लीट कर लेते हैं तो वो आगे सेकेंडरी स्कूलिंग 4 साल के लिए पूरी कर सकते हैं। यानी हम कहेंगे एलिमेंट्री स्कूलिंग के वो 8 साल जब पूरे कर लेते हैं उसके बाद। तो ये इंक्लूसिव और एनेबलिंग एनवायरनमेंट वाली चीज़ है, यानी उनको भी इंक्लूड कराया जाता है, यानी इनको भी एजुकेट करने का मौका गवर्नमेंट जो है वो हम तक प्रोवाइड कर रही है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि ये सब हो सकता है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो ये जो स्कीम होती है IEDSS, इसने रिप्लेस किया था जो पहले स्कीम चलती थी integrated education for disabled children IEDC।
और ये प्रोवाइड करती है असिस्टेंस को, यानी इंक्लूसिव एजुकेशन प्रोवाइड करती है डिसेबल चिल्ड्रन को क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ में। ये जो स्कीम है, इस ये जो है हम कहेंगे कि राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षण अभियान के अंडर से चलाई जा रही है 2013 से। और अब आपको ये भी बता दूं कि जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज होते हैं वो आर एम एस ए जो है, यानी राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान जिसको आर एम एस ए कहा जाता है, ये स्कीम है, इसके अंडर यहाँ पे काम चल रहे हैं। सेलेंट फीचर्स की अगर बात करें, जो स्कीम हमने पढ़ी वो स्कीम के, तो सबसे पहले ये जो स्कीम है वो हर बच्चों, जितने भी बच्चे हैं उनको कवर करती है जो कि स्टडी कर रहे हैं सेकेंडरी स्टेज पे गवर्नमेंट या लोकल बॉडी या गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स में, जिन गवर्नमेंट एडेड यानी जहाँ पे गवर्नमेंट के फंड पे जो स्कूल चलाई जाती है, और इनको एक या एक से ज़्यादा डिसेबिलिटी है उनको यहाँ पे डिफाइन किया गया है, जिन जिनको डिफाइन किया गया है पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट्स के चलते, यानी कोई भी बच्चा है उसको एक या एक से ज़्यादा डिसेबिलिटी है, वो थोड़ा हैंडीकैप है, तो उसको यहाँ पे ये स्कीम का लाभ उठाते आएगा, उसको बेनिफिट्स उठाते आएंगे। नेशनल ट्रस्ट ट्रस्ट एक्ट जो है 1999 का, उसके चलते क्लास इलेवन से क्लास नाइन से क्लास ट्वेल्थ के बीच में भी यहाँ पे आपको एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा। अब जो डिसेबिलिटी होती है वो कैसी है, ब्लाइंडनेस है, लो विजन है, लेप्रसी है, क्योर्ड है भले ही, बट हियरिंग इम्पेयरमेंट इम्पेयरमेंट है, आपको ठीक से सुनाई नहीं आता, लोकोमोटरी डिसेबिलिटीज़ है, मेंटल रिटार्डेशन है, मेंटल इलनेस है, ऑटिज्म है, या फिर सेरेब्रल पैल्सी है, ये सब रहे, और may even eventually cover speech impairment, यानी ठीक से बात नहीं कर पा रहे या फिर ठीक से चीज़ें सीख नहीं पा रहे, लर्निंग डिसेबिलिटी है, तो भी आप इस स्कीम में कवर हो जाते हो। गर्ल्स विद डिसेबिलिटी जो होती है उनको यहाँ पे स्पेशल फोकस उन पे रखा जाएगा, सेकेंडरी स्कूल उनको प्रोवाइड की जाएगी और उनको काफ़ी अच्छा गाइडेंस दिया जाएगा जिससे वो डेवलप कर पाए। उसके अलावा यहाँ पे एक मॉडल बनाया जा रहा है इंक्लूसिव स्कूल्स का, यानी जो स्टेट के स्कूल्स है उसमें सिर्फ नॉर्मल जो सबको, जो बच्चों को सब कुछ मिला है वही नहीं, तो जो डिसेबल्स है उन, जो डिसेबल बच्चे उनको भी यहाँ पे सब चीज़ों का लाभ मिलेगा, ऐसी ये स्कीम लाई गई थी। कंपोनेंट्स की अगर बात करें तो स्टडी ओरिएंटेड कंपोनेंट्स जो है, जैसे कि हम कहेंगे वो सब प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जैसे मेडिकल और एजुकेशनल असेसमेंट है, बुक्स और स्टेशनरी यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी, यूनिफॉर्म्स प्रोवाइड किए जाएंगे, ट्रांसपोर्ट भी अलाउंस आपको मिल जाएगा, पढ़ाई लिखाई रीडर अलाउंस मिल जाता है, स्टाइपेंड मिल जाता है लड़कियों को जो भी मंथली दिया जाएगा, या फिर सपोर्ट सर्विसेज मिलेगी, उसके अलावा असिस्टिव डिवाइसेस दी जाएगी, बोर्डिंग एंड लॉजिंग फैसिलिटी है, रहने की व्यवस्था कर दी जाएगी, थेरापेटिक सर्विसेज मिलेगी जिससे आपकी थेरेपीज की जाएगी, और टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। बाकी जो कंपोनेंट्स है वो वही है कि स्पेशल एजुकेशन से रिलेटेड टीचर्स को अपॉइंट किया जाएगा, जनरल टीचर्स को अलाउंसेस भी दिए जाएंगे बच्चों को पढ़ाने के लिए, क्योंकि टीचर्स भी अच्छे से पढ़ा पाए, जिसके चलते बच्चे हो गए, टीचर ट्रेनिंग हो गई, या फिर जितना भी एडमिनिस्ट्रेटर्स है या फिर जितने भी रिसोर्स रूम्स है, सब चीज़ें यहाँ पे बनाई जाएगी कि एक बैरियर फ्री इन्वायरमेंट बनाया जाएगा जिसमें सब लोग मिलके सब बच्चे जो है वो ईजीली फ्रीडम के साथ और बहुत अच्छे से वर्क करके अपने आप का डेवलपमेंट कर सकें। इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी जो है जो इसके ऊपर काम कर रही है, जैसे कि मैंने बताया द स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है, जो स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन टेरिटरी के अंडर काम करती है, वो इसको इम्प्लीमेंट करती है, जो भी स्कीम्स है और उसका एडमिनिस्ट्रेशन भी संभालती है। इसमें एन जी ओज भी काम कर सकते हैं जिनका एजुकेशन के फील्ड में काफ़ी अच्छा हम कहेंगे एक्सपीरियंस रहा है, ये लोग इसको इम्प्लीमेंट करने कोशिश इम्प्लीमेंट करेंगे। फाइनेंशियल असिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको ये बता दूं कि यहाँ फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है वो आपको फाइनेंस प्रोवाइड करेगा और ये स्कीम में 100% बेसिस आपको मिलेगा, 100% फाइनेंस करेंगे। स्टेट गवर्नमेंट जो होती है उनको कुछ प्रोविजंस करने हैं, जैसे स्कॉलरशिप जो होती है पर ईयर वो 600 पर डिसेबल्ड स्टेट गवर्नमेंट को खर्चा करना है, बाकी जो भी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देखेगा। तो इस तरह से ये एक स्कीम है जो कि न्यूज़ में आई है और इसका इम्प्लीमेंटेशन ठीक से नहीं चलने के कारण कुछ ऑफिशियल्स को सस्पेंड करके उन पे एफआईआर भी दर्ज किया गया है। तो ये जो न्यूज़ में रहा इसका सोर्स था द हिंदू। अगले करंट अफेयर की तरफ चलते हैं। जो अगला करंट अफेयर है वो है national terrorism data fusion and data and analysis centre को लेके, N T D F A C, और इसका सिलेबस जाता है गवर्नेंस में। रिसेंटली नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है उन्होंने डेवलप किया है national terrorism data fusion and analysis centre, एक सेंटर बनाया गया है। इस कारण जो गवर्नमेंट होती है वो कलेक्ट कर सकती है इन्फॉर्मेशन को और कंपाइल कर सकती है टेररिस्ट के ऊपर जो इन्फॉर्मेशन है उन सबको अलग-अलग सोर्सेज से। तो हम देखते हैं कि national terrorism data fusion and analysis centre क्या होता है। इसको इनॉग्रेट किया गया जनवरी 2024 में। National terrorism data fusion and analysis centre जो होता है ये डेटा कलेक्ट करेगा अलग-अलग सोर्सेज से। जैसे हम कहेंगे कि नेशनल जो भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उसका national automated fingerprint identification system है वहाँ से, या फिर national integrated database on arrested narco offenders है वहाँ से, जितने भी ऑफेंडर्स है उनका डेटाबेस एक तरह से होता है। इतना ही नहीं तो यहाँ से आप देखेंगे कि इनको फंडिंग कहाँ से होती है, इनको पैसे कहाँ से आते हैं, जितने भी पिक्चर्स अवेलेबल है वो देखे जाएंगे, या इंटरनेट पे जो जो चीज़ें है वो सबसे सबसे एक डेटा कवर किया जाएगा। उसके अलावा कंबाइंड यानी हम कहेंगे वेरियस डेटाबेसेस है जिससे इंडियन इंटेलिजेंस जो है उनको अलाउ किया जाता है कि वो अलग-अलग सब्जेक्ट्स पे काम करेंगे। जैसे हिस्ट्रीज उनकी क्या है, फिंगरप्रिंट्स देखेंगे, वीडियोस हो गए, पिक्चर्स हो गए, सोशल मीडिया प्रोफाइल्स चेक की जाएगी, इंफॉर्मेशन जो है टेररिस्ट ग्रुप पे वो भी यहाँ पे काम उस पर कर दिए जाएंगे। तो हम कहेंगे ये सब चीज़ें यहाँ पे चलेगी। और ये जो, जो भी आपको देखने मिल रहा है यहाँ पे, जिसको हम national automated fingerprint identification system कहते हैं, नफीस, यहाँ पे it holds 9.2 million biometric records है इनके पास डेटा है, जिसमें मोर देन 22,000 टेररिज्म केसेस जो है वो जो फाइल की गई थी वो सब चीज़ें यहाँ पे हैं, और इंटीग्रेटेड मॉनिटरिंग टेररिज्म सिस्टम भी इनके पास लगा हुआ है। इसी के साथ साथ फेशियल रिकॉग्निशन भी सिस्टम इनके पास है।
जिससे सीसीटीवी फुटेज को भी स्कैन किया जा सकता है for the faces of suspects. जो भी लोगों पे डाउट है उनके फेसेस को स्कैन किया जा सकता है। और उसी के साथ साथ आपको ये बता दूं, ग्लोबल टेररिज्म डेटाबेस जो होता है यूएस का, उसी के मॉडल्स पे ये बनाया गया है, उसी की तरह ये काम करेगा, इस तरह से इसे डेवलप किया गया है। इसके सिग्निफिकेंस की बात की जाए तो ये एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस या एनालिसिस सेंटर रहेगा जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते रहेगा रिलेटेड टू टेररिज्म, और टेररिस्ट जो ऑपरेट कर रहे देश में उनकी इन्फॉर्मेशन निकाल के उनकी एक्टिविटीज़ को यहाँ पे रोकने की कोशिश करेगा और देश के सेफ्टी के लिए हमेशा कोशिश करते रहेगा। इस तरह से ये एक और टेररिज्म को लेके एक सेंटर है जो न्यूज़ में रहा है और इसका सोर्स था द इंडियन एक्सप्रेस. चलिए नेक्स्ट करंट अफेयर की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट करंट अफेयर जो है वो है घर, go home and reunite portal. घर पोर्टल यहाँ पे लॉन्च किया गया, इसका सिलेबस जाता है गवर्नेंस में। रिसेंटली घर यानी go home and reunite portal यहाँ पे लॉन्च किया गया है। बैकग्राउंड की बात करें तो national commission for protection of child rights NCPCR इन्होंने डेवलप किया और लॉन्च किया एक पोर्टल जिसका नाम है घर, और इसका फुल फॉर्म है गो होम रीयूनाइट पोर्टल। यहाँ पे यही है कि आपको रेस्टोरेशन और रिपेयर और रिपैट्रिएशन जो है बच्चों का वो यहाँ पे किया जाएगा। इसके बारे में अब हम पढ़ लेते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन पूरी पता चल जाएगी। जो घर है go home and reunite portal जो होता है ये डिजिटली मॉनिटर है और ये ट्रैक करता है restoration and repatriation of children, यानी जो जो बच्चे यहाँ वहाँ हो गए हैं, वो घर से भाग गए हैं, उनको वही है कि उनके रिलेटेड ये पोर्टल यहाँ चलाया जा रहा है। अब यहाँ पे juvenile justice care and protection act जो है 2015 का और जो रूल्स है उसके ऊपर यहाँ पे काम किए जाएंगे। ऑब्जेक्टिविटी वही है कि डिजिटली मॉनिटर करना, ट्रैक करना और बच्चों को उनके घर तक सही से पहुंचाना। जो मिनिस्ट्री इसके अंडर काम कर रही है, जो मिनिस्ट्री इसके ऊपर काम कर रही है वो है ministry of women and child development. अब इसके फीचर्स जान लेते हैं, आपको क्या-क्या देखने मिलते हैं। सबसे पहले है डिजिटल ट्रैकिंग होगी और मॉनिटरिंग होगी बच्चों की, जो कि जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम से कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं, यानी हम कहेंगे उन्होंने एक तो कोई ऑफेंस किए या फिर घर से भाग गए हैं, ये किसी भी दूसरे देश में गए हो या किसी दूसरे स्टेट में या डिस्ट्रिक्ट में गए हो, हर जगह यहाँ पे उन पे नज़र रखी जाएगी और यह ट्रैक किया जाएगा। डिजिटल जो केसेस है उसको ट्रांसफ़र किया जाएगा, जो बच्चों की केसेस है, यानी सही जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड को। अब फॉर एग्जांपल आप कहीं और हो और ये जो बच्चा ये किसी और जगह पे देखने मिल रहा है, ए नाम की जगह पे ये देख पाया गया है, तो वहाँ के जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड को यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दी जाएगी केस, या फिर वहाँ के वेलफेयर कमेटी जो है वो स्टेट के वहाँ वो ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। इससे कहीं ना कहीं जो बच्चे हैं वो सही से यानी कहीं ना कहीं पहुँच जाएंगे, उनका स्पीडी रिपैट्रिएशन हो जाएगा। इतना ही नहीं तो यहाँ पे अब भाषा समझने का प्रॉब्लम है या जो भी अब दूसरे स्टेट में गए, दूसरे कंट्री में चले गए, तो जहाँ ट्रांसलेटर, इंटरप्रेटर या एक्सपर्ट की ज़रूरत है तो रिक्वेस्ट करने पे गवर्नमेंट उसको भी अरेंज करके देगी। चाइल्ड वेलफेयर कमेटी जो है, डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर जो होते हैं वो कहीं ना कहीं रिस्टोरेशन और रिहेबिलिटेशन का काम करेंगे। बच्चों को जो है अपने सही जगह पे पहुँचाने का काम यहाँ पे किया जाएगा और डिजिटली हर चीज़ को मॉनिटर किया जाएगा। चेकलिस्ट फॉर्मेट यहाँ पे रहेगा, जिसके चलते जो बच्चे हैं who are being hard to repatriate और children who are not getting their entitled compensation, जो बच्चों को कुछ नहीं मिल रहा है या फिर उनको मॉनेटरी बेनिफिट्स चाहिए, उनको कहीं ना कहीं घर से निकाल दिया गया है, जिनके जो या फिर जो अनाथ बच्चे हैं, जो जिनका कोई नहीं है, इन सबको भी यहाँ कहीं ना कहीं मॉनेटरी बेनिफिट्स और ये सब आइडेंटिफाई करके उनको ये सब भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो यहाँ पे लिस्ट निकाली जाएगी, जो भी स्कीम्स है, इम्प्लीमेंटेड इम्प्लीमेंटेड स्कीम्स है, वो पूरे गवर्नमेंट की इम्प्लीमेंटेड स्कीम्स की लिस्ट जो रहेगी वो यहाँ प्रोवाइड की जाएगी और उसके चलते यहाँ देखा जाएगा कि सब चीज़ें ठीक से चल रही है कि नहीं, और बच्चों का चाइल्ड वेलफेयर कम्युनिटी कमेटी जो है वो ठीक से काम कर रही है, ये आपको पता चलेगा। और कहीं ना कहीं आपको ये बता दूं कि आ, कितना टाइम लगा और क्या नहीं, ये भी यहाँ पे पता चल सकता है। जो स्कीम्स जो है वो ठीक से चल रही कि नहीं, और कहीं ना कहीं जो परिवार है बच्चों के वो भी कहीं ना कहीं एक तरह से स्ट्रेंथन हो जाएंगे और बच्चे जो होते हैं वो अपने परिवार के साथ भी आ जाएंगे। इस तरह से बहुत अच्छी बातें हो सकती है। जो बच्चे घर से भाग गए, जिन्होंने कोई ऑफेंस किया है, जो बच्चों का दुनिया में कोई नहीं रहा है, उन्हें भी कहीं ना कहीं एक जगह मिल जाएगी। तो ये जो करंट अफेयर था इसका सोर्स था PIB, that is Press Information Bureau. अगले करंट अफेयर की तरफ चलते हैं। जो अगला करंट अफेयर है वो है सोडा लेक को लेके। जी आपने सही नाम सुना, सोडा लेक। ज्योग्राफी का ये करंट अफेयर है और आपको ये बता दूं, रिसेंटली साइंटिस्ट ने एक शैलो सोडा लेक जो है उसे डिस्कवर किया है वेस्टर्न कनाडा में। बैकग्राउंड की बात करें तो it could be a good match for Darwin's warm little ponds. जो डार्विन ने एक थ्योरी कही थी उसमें उन्होंने कहा था कि वार्म लिटिल पॉन्ड्स, एक पॉन्ड, कुछ पॉन्ड्स है जो कि वार्म पॉन्ड्स रहेंगे छोटे छोटे, जहाँ जहाँ से लाइफ शुरू हुई होगी, यानी अर्थ जो है वो जैसे बनी और उसके बाद लाइफ जहाँ सबसे पहले शुरू हुई वो वार्म लिटिल पॉन्ड से शुरू हो गया, ऐसा डार्विन का कहना था। तो वही अच्छा मैच है क्योंकि सोडा लेक उसी से मिल रहा है। अबाउट सोडा लेक जान लेते हैं। ये ऐसा लेक होता है जिसकी पीएच वैल्यू यूजुअली 9 से 11 के बीच में होती है, यानी आपको ये पता चल रहा है ये बिल्कुल एसिडिक नहीं है, ये कहीं ना कहीं बेसिक लेक है, ये एक अल्कलाइन लेक है और ये स्ट्रांगली अल्कलाइन साइड, यानी ये न्यूट्रलिटी या फिर ये हमें बताता है कि जो पीएच वैल्यू है बिटवीन 9 टू 12, ये बताता है कि ये काफ़ी अल्कलाइन है, ये एसिडिक नहीं है। और इतना ही नहीं तो इसकी कहीं ना कहीं ये एक अच्छा सपोर्ट कर सकता है, इसकी पीएच वैल्यू जो है वो काफ़ी अच्छी आपको देखने मिल रही है। इसके लिए अलग से जियोलॉजिकल कंडीशंस, क्लाइमेटिक कंडीशन और ज्योग्राफिक रिक्वायरमेंट्स अलग से होते हैं इस लेक के लिए।
टोपोग्राफी जो होती है उसमें आपको ये बता दूं कि इसकी टोपोग्राफी ऐसी बनी है कि यहाँ से पानी जो है ज़्यादातर बाहर नहीं जा सकता है, तो limits the outflow of water from the lake, ये इसमें होना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि ये जो लेक होते हैं काफ़ी प्रोडक्टिव होते हैं, यहाँ पे एक्वेटिक एनवायरनमेंट आपको काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं अर्थ के ऊपर के। तो हम यही कहेंगे कि यहाँ पे अवेलेबिलिटी जो है डिजॉल्व कार्बन डाइऑक्साइड की वो भी काफ़ी अच्छी है। तो अवेलेबिलिटी कार्बन डाइऑक्साइड की अच्छी है तो यहाँ पे प्लांट्स भी अच्छे से ग्रो करेंगे, प्लांट्स ग्रो कर रहे हैं तो बाकी एक्वेटिक एनिमल्स भी यहाँ पे बन जाएंगे। तो ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत पड़ती है ना प्लांट्स को, कार्बन डाइऑक्साइड और आपको पता है कि जो सनलाइट है उसके, और उसके बाद प्लांट्स ग्रो होते हैं। प्लांट्स ग्रो होने लग गए तो प्लांट्स ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे लेक को और वहाँ पे अच्छी लाइफ आ जाएगी और खाना भी प्रोवाइड करेंगे एक्वेटिक लाइफ को। और उसके अलावा ये एरिड और सेमी एरिड एरियाज में आपको देखने मिलते हैं। एरिड एरियाज यानी आपको पता है जहाँ पे पेड़ और ये सब थोड़े कम होते हैं वैसे एरिया में ये देखने मिलते हैं, सेमी एरिड, सेमी एरिड में देखने मिलते हैं। और यहाँ पे प्रोकैरियोटिस ये आपको कुछ देखने मिलते हैं, ये कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जैसे बैक्टीरिया हो गए, आर्किया हो गए, स्पेशली जो लेक में पाए जाते हैं वो सब है जिसमें हाई लेवल ऑफ एल्कलिनिटी होती है वहाँ पे पाए जाते हैं। तो इस तरह से सोडा लेक जो है ये डिस्कवर हुआ और ये न्यूज़ में रहा और इसका सोर्स था साइंस डेली। अगले करंट अफेयर की तरफ चलते हैं। अगला करंट अफेयर है एक्सरसाइज वायु शक्ति 24 को लेके। इसका सिलेबस जाता है डिफेंस में। रिसेंटली एक्सरसाइज वायु शक्ति 24 लिया गया है। उसके अलावा ये है क्या, इंडियन एयरफोर्स जो होती है वो इसे कंडक्ट करता है। अब नाम से आपको पता ही चल रहा है वायु शक्ति। वायु शक्ति 24 के बारे में पहले जान लेते हैं। इसकी जो डेट है ये है सेवनटीन्थ फरवरी 2024 जब इसको लॉन्च किया जाता है। दूसरी बात यहाँ पे जो आपको देखने मिलती है ये Pokhran air to ground range है, इसको नियर जैसलमेर इसको कहीं ना कहीं टेस्ट किया जाएगा पोखरन में, यानी ये कंडक्ट किया जाएगा एक्सरसाइज। तो ये जो एक्सरसाइज है जॉइंट ऑपरेशन है इंडियन आर्मी के साथ, इंडियन आर्मी और एयरफोर्स का जॉइंट एक ऑपरेशन है। ये जो एक्सरसाइज है इसमें 121 एयरक्राफ्ट्स होंगे जिसमें इंडिया में बने हुए तेजस, प्रचंड और ध्रुव ये एयरक्राफ्ट्स भी देखने मिलेंगे। बाकी पार्टिसिपेटिंग एयरक्राफ्ट जो इसमें है वो रफाल है, मिराज है 2000, Sukhoi two, Sukhoi thirty M K I, Jaguar, Hawk, C one thirty J, Chinook, Apache, M I seventeen ऐसे एयरक्राफ्ट भी आपको देखने मिलेंगे। Indigenous surface to air weapon है, यानी इसको सरफेस से हवा में मारा जा सकता है, जैसे कि आकाश हो गया, समर हो गए, ये भी अपनी चीज़ें डेमोन्स्ट्रेट करेंगे। जैसे आपको ये पता चल रहा है कि पोखरन एयर टू ग्राउंड यानी हवा से नीचे मारे जाने वाली रेंज होती है, वहां पे इसको टेस्ट किया, यहाँ पे एक्सरसाइज की जाएगी। तो सरफेस टू एयर यानी जो ज़मीन से एयर में अटैक कर सकते हैं वो, जैसे आकाश और समर। उसी के अलावा एक्सरसाइज वायु शक्ति जो है ये डेमोन्स्ट्रेट करेंगे इंडियन एयरफोर्स की कैपेबिलिटी, वो कितना कैपेबल है, लॉन्ग रेंज वेपन्स किस तरह से हमारे पास है, हमारी कैपेबिलिटी क्या है, ये सब चीज़ें बताया जाएगा, एक्यूरेसी बताया जाएगा, on time and with devastating effects हमारे हर चीज़ टाइम पे करके हम हर चीज़ को ख़त्म भी कर सकते हैं। बहुत अच्छे हमारे इफेक्ट्स हैं, तो हम ऑपरेट करने वाले मल्टीपल एयर बेसिस से। इंडियन एयरफोर्स जो होता है ये हम कहेंगे कि काफ़ी एक लार्ज स्केल वॉर गेम्स भी चला रहा है, जैसे वायु शक्ति हो गया, गगन शक्ति हो गया, तरंग शक्ति हो गया। तो ये भी काफ़ी एक अच्छा इंटरेस्ट क्रिएट करता है बच्चों का भी कि वो एयरफोर्स में जाए और एयरफोर्स को और भी डेवलप करते चले। स्पेशल ऑपरेशंस जो एयरफोर्स ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्ट या हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर फ्लीट जो होती है इन्होंने चलाए हैं, जिसमें गरुड़ है, इंडियन आर्मी, इन दोनों ने मिलकर काफ़ी सारे एक अच्छे डिस्प्ले हमें बताए हैं और काफ़ी सारे स्पेशल ऑपरेशन ये लोग चलाते रहते हैं। तो इस तरह से एक्सरसाइज वायु शक्ति जो है ये सेवनटीन फरवरी को होने वाला है और ये हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो से। उसके बाद आज के Current Affairs जो है उसके ऊपर जो एमसीक्यूज है उसे सॉल्व कर लेते हैं। तो आज के प्रैक्टिस एमसीक्यूज में सबसे पहला क्वेश्चन है, एक तरफ आपको एक्सरसाइज दिया है, दूसरी तरफ कंट्रीज दिया है। एक्सरसाइज है समुद्र शक्ति और कंट्री का नाम है इंडिया और Indonesia. Garud exercise India and France, Surya Kiran India and Nepal. आपको इसमें से करेक्टली मैच पेयर जो है वो ढूंढ के निकालना है। पहला ऑप्शन है one only, second option is two only, third option is all three and fourth is none. सही ऑप्शन जो आपको लग रहा है उसे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। नेक्स्ट जो दूसरा क्वेश्चन हमें देखने मिल रहा है वो स्टेटमेंट्स को लेके है। यहाँ पे आपको दो स्टेटमेंट्स दिए। पहला स्टेटमेंट है घर गो होम रीयूनाइट पोर्टल जो होता है उसे national commission for protection of child rights ने लॉन्च किया हुआ है। दूसरा स्टेटमेंट है ये स्पीडी रिपैट्रिएशन जो है बच्चों का वो कराएगा। आपको जो क्वेश्चन के ऑप्शंस दिए हैं वो पहला ऑप्शन है कि दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और स्टेटमेंट सेकंड जो है वो स्टेटमेंट वन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। दूसरा ऑप्शन कहता है स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों करेक्ट है, बट स्टेटमेंट टू जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है स्टेटमेंट वन का। तीसरा ऑप्शन कहता है स्टेटमेंट वन करेक्ट है बट स्टेटमेंट टू इनकरेक्ट है, और चौथा कहता है स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट है बट स्टेटमेंट टू करेक्ट है। आपको जो भी सही ऑप्शन है वो कमेंट सेक्शन में लिखना है। तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है हमारा with reference to soda lake. आपको ऑप्शंस कौन से सही है बताना है। पहला है कि ये मोस्ट प्रोडक्टिव एक्वेटिक एनवायरनमेंट बनाते हैं अर्थ पे क्योंकि इसमें डिजॉल्व कार्बन डाइऑक्साइड काफ़ी अच्छा होता है। ये नेचुरली एरिड और सेमी एरिड रीजन में देखने मिलते हैं। उसी के अलावा इसमें प्रोकार्योट्स होते हैं, जैसे हम कहेंगे कि बैक्टीरिया, आर्किया, ये सब आपको देखने मिलते हैं, जो स्पेशली लेक जिसमें हायर लेवल ऑफ एल्कलिनिटी होती है वहाँ देखने मिलते हैं। इसमें दिए गए कितने स्टेटमेंट करेक्ट है आपको बताना है। Two only, one two and three only, two and three only या वन ओनली। सही ऑप्शन को कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अब बारी है पिछले बार के जो क्वेश्चन पूछे थे उसके आंसर्स देखने की। तो सिक्स फरवरी के जो Current Affairs थे उसके आंसर है क्वेश्चन वन का ए, क्वेश्चन टू का बी और क्वेश्चन थ्री का सी। तो चलिए हम 8 फरवरी 2022 के Current Affairs को पढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो Current Affair देखने मिल रहा है वो है मेरा गांव मेरी धरोहर, और ये सिलेबस में जाता है गवर्नमेंट स्कीम्स के। रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो उन्होंने डिसाइड किया है कि जितने भी मैप और डॉक्यूमेंट्स हैं सभी गांव के अंडर मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम जो होते हैं उसे डिसाइड किया जाएगा। यानी हम कहेंगे कि मैप क्या रहेंगे, डॉक्यूमेंट्स क्या रहेंगे हर गाँव के, वो यहाँ पे डिसाइड किया जाएगा। बैकग्राउंड में अगर हम आते हैं तो एक वेब पोर्टल है ऑन एम जी एम डी, मेरा गांव मेरी धरोहर। इसको लॉन्च किया गया था दो आ, हम कहेंगे जुलाई 2023 को। मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम जो उसको 27 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। मिनिस्ट्री जो आती है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर आती है। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है इस प्रोग्राम का कि जो भी इंडिया के साढ़े छः लाख विलेजेस है जो कि 29 स्टेट्स और सात यूनियन टेरिटरीज से हैं, उनको इस प्लेटफॉर्म पे लाया जाएगा और उनको कल्चरली थोड़ा डेवलप किया जाएगा। ये सब चीज़ें यहाँ पे हमें पता चल रही है। सैलेंट फीचर्स की अगर बात करें मेरी गांव मरा मेरा धरोहर की, तो हम कहेंगे सबसे पहले ये एक इंडिया का इनिशिएटिव है जिसमें national mission on cultural mapping ये चलने वाला है। दूसरी बात एम जी एम डी जो है ये एक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेगा और हम कहेंगे कलेक्ट करने के लिए अंडर सेवन बोर्ड का ब्रॉड कैटेगरीज में इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाएगी। जैसे आर्ट एंड क्राफ्ट्स क्या है गांव का, इकोलॉजिकली ओरिएंटेड गांव है कि नहीं, स्कॉलास्टिक विलेज जो है यानी टेक्सचुअल और स्क्रिप्चरल ट्रेडिशन जो इंडिया के उससे कुछ जुड़ा है क्या, यानी कुछ वहाँ से ग्रंथ है कि नहीं, या फिर कुछ स्कॉलर उस गांव से रहे कि नहीं। एपिक विलेजेस कौन कौन से हैं, जैसे कि रामायण महाभारत या फिर पुरानिक लेजेंड से जुड़े हुए या ओरल एपिक से जुड़े हुए कौन कौन से, काव्य कौन कौन से हैं जिससे ये गाँव जुड़े हैं। उसके अलावा हिस्टोरिकल विलेजेस जो रहेंगे यानी जहाँ की कोई हिस्ट्री है, ऐसे गांव, ऐसे लोकल नेशनल हिस्ट्री वाले ऐसे गांव के भी मैपिंग की जाएगी। और उसके अलावा आर्किटेक्चर जो है उसके बेसिस पे या फिर कोई भी कैरेक्टरिस्टिक्स जो होते हैं उसके चलते, जैसे हम कहेंगे कि फिशिंग विलेज है, हॉर्टिकल्चर विलेज है, शेफर्डिंग विलेज है, इस तरह से यानी जहाँ फिशिंग चलती है फिशिंग वाले विलेजेस हो गए, या हॉर्टिकल्चर जहाँ पे है वहाँ हॉर्टिकल्चर वाले विलेजेस हो गए, जहाँ पे हम कहेंगे कि या फिर शेफर्डिंग कहेंगे। तो फिशिंग तो आपको पता ही है, हॉर्टिकल्चर भी आपको पता है जो फ्रूट्स और इन सबसे रिलेटेड होता है। और हम कहेंगे कि जैसे शेफर्डिंग हो गया, जो शेफर्ड्स होते हैं जहाँ चरवाहे होते हैं वो गांव, इस तरह से गांव जो होते हैं उनको यहाँ पे मार्क किया जाएगा और उनको कहीं ना कहीं डेवलपमेंट के लिए उनका काम चलेगा। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चरल जो है वो ये स्कीम को फाइनेंशियल फाइनेंशियल असिस्टेंस देगी for promotion of art and culture, जिसमें आठ कंपोनेंट होंगे, जिसके चलते हम कहेंगे कि इनको कहीं ना कहीं फंड दिया जाएगा कि अपना आर्ट एंड कल्चर को डेवलप करे, उसे प्रमोट करे, उसे मेंटेन करे। दूसरी बात जो है एम जी एम डी जो है वहाँ पे एक इंफॉर्मेशन डिटेलिंग रहेगी, हिस्ट्री जो लाइफ जो भी रही है, हिस्ट्री जो रही है, या फिर जो भी इथॉस रहा है इंडियन विलेजेस का, यानी वहाँ की लाइफ कैसे थी, वहाँ का कल्चर कैसा था, ये सब चीज़ों को यहाँ ध्यान में रखा जाएगा। और उसी के अलावा यहाँ पे ये जो भी चीज़ें हैं उसको इस पोर्टल पे शोकेस किया जाएगा कि देखिए इस गांव में ये सब चीज़ें हैं, ये गांव में इस तरह की इसकी लोकेशन है, इसके डेमोग्राफिक एस्पेक्ट्स क्या हैं, यहाँ के ट्रेडिशनल ड्रेसेस कैसे, ऑर्नामेंट्स कैसे, आर्ट एंड क्राफ्ट्स क्या है, टेम्पल्स कौन से हैं, फेयर्स, फेस्टिवल्स, और हर चीज़ पे यहाँ पे कहीं ना कहीं फोकस किया जाएगा। तो बेनिफिट्स यही हैं कि एक तरह से यहाँ पे एक वन स्टॉप डेस्टिनेशन है ये जो पोर्टल रहेगा वो, जहाँ से आप नई नई चीज़ें डिस्कवर कर पाएंगे, एक्सप्लोर कर पाएंगे, रिसर्च कर पाएंगे, वर्चुअली आप विजिट कर पाओगे हर गांव को, यानी घर बैठे बैठे आप पोर्टल के थ्रू हर गांव को विजिट भी कर पाओगे। तो इस तरह से मेरी मेरा गांव मेरी धरोहर ऐसा एक प्रोग्राम है जिसके चलते एक पोर्टल बनाया जा रहा है। तो हम कहेंगे बहुत अच्छी एक, हम कहेंगे एक बात होगी जिससे हमारा जो कल्चर है, हमारे गाँव का कल्चर है, वो कहीं ना कहीं प्रमोट भी होगा और वो मेंटेन भी होगा। तो ये जो Current Affairs था इसका सोर्स था press information bureau, that is PIB। उसके बाद हम देखते हैं जो अगला Current Affairs है वो है सिमलीपाल टाइगर रिजर्व को लेके। सिलेबस इसका जाता है एनवायरनमेंट और इकोलॉजी में। रिसेंटली ओडिशा गवर्नमेंट जो थे उन्होंने ये अनाउंस किया है to establish of a first kind of its, हम कहेंगे in the world melanistic tiger safari. तो यहाँ पे एक मेलेनिस्टिक टाइगर सफारी जो है वो लॉन्च की जाएगी सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में। तो अब अगर आपको सवाल आ रहा होगा माइंड में कि ये मेलेनिस्टिक टाइगर कौन होते हैं, तो मेलेनिस्टिक टाइगर जो होते हैं वो ब्लैक कलर के टाइगर्स होते हैं। तो ये ब्लैक टाइगर्स होते हैं, इनकी सफारी यहाँ चलाई जाएगी। तो हम कहेंगे कि टाइगर जैसे होते हैं वैसे होते हैं, थोड़े से एक्स्ट्रा ब्लैक उस पर जो स्ट्राइप्स होते हैं वो आपको देखने मिलते हैं। बैकग्राउंड जो इसका है वो ये है कि सिमलीपाल टाइगर रिजर्व जो होता है ये सिर्फ एक ही होम है for melanistic tiger in the wild, in the world, ये आपको पता चलता है। पूरे वर्ल्ड में यही एक जगह है जहाँ मेलेनिस्टिक टाइगर देखने मिलते हैं। बाकी जो टाइगर होते हैं उसके पे जो स्ट्राइप्स होते हैं उससे थोड़े ये डार्क होते हैं और ये थोड़े ब्लैकिश दिखते हैं। इसके पीठ पे भी ब्लैक कलर का कलर आपको देखने मिलता है इस टाइगर के। तो ये state forest and environment department कहता है कि सिर्फ वर्ल्ड में एक ही ऐसा टाइगर रिजर्व है। तो फिर सिमलीपाल में इस तरह की मेलेनिस्टिक टाइगर की सफारी शुरू हो रही है, तो उसके बारे में हमें जानना होगा इस सिमलीपाल टाइगर रिजर्व के बारे में। तो चलिए सिमलीपाल टाइगर रिजर्व के बारे में जानते हैं। तो ये सिमलीपाल टाइगर रिजर्व जो है ओडिशा में है। और आपको बता दूं कि सिमलीपाल ये नाम आया कहाँ से, तो ये सिमूल से आया। सिमूल का मीनिंग होता है सिल्क कॉटन ट्री। ये एक नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व दोनों है जो कि नॉर्दर्न पार्ट में है ओडिशा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में। इसका एरिया 2750 स्क्वायर किलोमीटर है और यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे वाटरफॉल्स भी है, जैसे जोरांदा वाटरफॉल, बरेहिपानी वाटरफॉल। तो उसके अलावा हम कहेंगे यहाँ पे अलग अलग ट्राइब देखने मिलती है, जैसे कोला ट्राइब है, संथाला ट्राइब है, भूमिजा ट्राइब है, भातुड़ी ट्राइब है, गोंड है, या फिर हम कहेंगे खाड़िया ट्राइब है, मंकाडिया ट्राइब है, या फिर हम कहेंगे सहारा ट्राइब है। इस तरह के अलग अलग ट्राइब्स भी आपको देखने मिलती है। ट्राइब्स को अच्छे से याद रखिएगा, कभी कभी ट्राइब्स पे क्वेश्चन देखने मिलते हैं। उसी के अलावा इसको डिक्लेयर किया गया था टाइगर रिजर्व करके 1956 में और इसको नेशनल कंजर्वेशन प्रोग्राम के अंडर भी रखा गया प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर से 1973 से। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व जो होता है along with its transitional area ने उसके आसपास का जो भी एरिया है वो पकड़ के transitional area Simlipal tiger reserve का वो है 2250 स्क्वायर किलोमीटर, 2250 स्क्वायर किलोमीटर्स। ये world network of biosphere reserve में डाला गया है यूनेस्को के। आप बोलोगे इसका फुल एरिया तो इतना है, हाँ फुल एरिया इतना है, बट इतना जो एरिया है ना 2250 स्क्वायर किलोमीटर का world network of biosphere reserve में डाला है यूनेस्को ने, यानी में बायोस्फीयर रिजर्व करके डिक्लेयर किया जाता है 2009 में। तो ये वर्ल्ड इंटरनेशनल लेवल पे पहुंच गया सिमलीपाल। यहाँ पे फ्लोरा की बात करें तो यहाँ पे अलग अलग आपको फॉरेस्ट टाइप्स देखने मिलते हैं, अलग अलग हैबिटेट्स देखने मिलते हैं। जैसे हम कहेंगे northern tropical moist deciduous forest सबसे ज़्यादा है और कुछ सेमी एवरग्रीन ट्री के भी पैचेस आपको देखने मिलते हैं। जो डेसिडियस होते हैं वो अपने पत्ते जो होते हैं उनको शेड करते हैं, अपने लीव्स को शेड करते हैं, और सेमी एवरग्रीन जो होते हैं वो हम कहेंगे साल भर उसमें से कुछ जो होते हैं वो आपको साल भर देखने मिलते हैं ऐसे, और कुछ डेसिडियस होते हैं, इसलिए सेमी एवरग्रीन है। साल जो है ये डोमिनेंट ट्री स्पीसीज है जो आपको देखने मिलते हैं जो सिमलीपाल है वहाँ। और फोना की बात करें तो रॉयल बंगाल टाइगर यहाँ पे है, लेपर्ड है, गौर है, एलिफेंट है, लंगूर है, बार्किंग एंड स्पॉटेड डियर है, स्लॉथ बेयर है, उसके अलावा मुंगूस है, फ्लाइंग स्क्विरल्स है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सब आपको सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में देखने मिलते हैं। तो इस तरह से सिमलीपाल टाइगर रिजर्व जो है न्यूज़ में आ गया और इसका सोर्स था द हिंदू। उसके बाद जो हमें अगला Current Affairs देखने मिलता है वो है ई नाम को लेकर, और इसका सिलेबस जाता है इकोनॉमी में। रिसेंटली फार्म गेट एक इंटर मंडी ई नाम सेल्स जो है उन्होंने कहीं ना कहीं एक तरह से फाइनेंशियल ईयर 2024 में काफ़ी सारी चीज़ें यानी काफ़ी सारे इसमें हम कहेंगे डेवलपमेंट दिखाया है। तो यहाँ से बहुत सारी चीज़ें बेची गई है, यहाँ बहुत बड़ा सर्ज देखने मिला है ई नाम में। तो ये इंटर मंडी है, यानी एक मंडी रहेगी जहाँ सब्जी बेची जाती है और दूसरी मंडी, यहाँ इन दोनों के बीच में भी यहाँ व्यापार चलता है ई नाम से। ई नाम जो है ये एक ऐप रहेगी। तो टोटल ट्रेडेड वैल्यू जो है कमोडिटीज़ की इस डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूज़ करके जो बेची गई है वो ड्यूरिंग अप्रैल से जनवरी तक जो रही है, यानी 2023-24 के बीच में वो 79 करोड़ की रही है। आ, हम कहेंगे कि आखिरी साल जो पिछले साल जो था वो बहुत कम था, इस साल बहुत बड़ा इसमें फ़ायदा दिखा है। तो ई नाम है क्या ये देख लेते हैं। ई नाम न्यूज़ में आ गया है। ई नाम जो होती है ये एक प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन ट्रेडिंग के लिए, जहाँ पे आप ऑनलाइन सब चीज़ें बेच सकते हो, यानी ऑनलाइन एग्रीकल्चरल कमोडिटीज़ आप बेच सकते हो। इसको 2016 में लाया गया था। इलेक्ट्रॉनिक ट्रेड पोर्टल है जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी जो होती है वो चलाती है हर स्टेट में, हर स्टेट में ये बनी हुई है। और इसको लॉन्च किया गया था यही इसी चीज़ के चलते कि भाई एक नेशन और एक मार्केट बना दिया जाए, यानी कोई भी किसी भी मार्केट में कोई भी चीज़ बेच सकता है। इससे जो फार्मर्स होते हैं, जो ट्रेडर्स होते हैं, जो बायर्स होते हैं, वो ऑनलाइन हर चीज़ की ट्रेडिंग कर लेते हैं, जो कि काफ़ी आसान पड़ता है। और यहाँ पे कॉन्टैक्टलेस रिमोट बिडिंग भी चलती है, यानी आपको कॉन्टैक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप कितने में खरीदना चाहते हैं आप बताइए, mobile based any time payment आप कर सकते हो। उसी के अलावा डू नॉट नीड टू इधर विजिट, मंडी में भी जाने की ज़रूरत नहीं है, बैंक में भी जाने की ज़रूरत नहीं, यही कि यही बैठे बैठे सब काम हो जाएंगे। छोटे छोटे फार्मर एग्री बिजनेस जो कंसोर्टियम है, कंसोर्टियम जो है यानी एस एफ ए सी जिसे कहा जाता है, वो लीडिंग एजेंसी है जो इम्प्लीमेंट करता है ई नाम को। उसी के साथ साथ उसका जो फंक्शन है वो ministry of agriculture and farmers welfare के अंडर ये काम करती है। सो अब देख लेते हैं कि ई नाम जो है इसके बेनिफिट क्या है। ई नाम तो सबसे पहले जो भी मंडी ऑपरेशन है उसमें काफ़ी अच्छा कॉम्पिटेंस लाएगा। ए पी एम सी का फुल फॉर्म जैसे कि आप अभी ऊपर भी मैंने आपको बताया, आप अभी जानते भी हो, और इसका जो फुल फॉर्म है वो है एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केट कमेटी। तो इसकी जो भी मंडी है ये मंडी काफ़ी अच्छे से काम कर सकते हैं क्योंकि इसके बीच में टेक्नोलॉजी आ जाएगा, यानी वेइंग काफ़ी अच्छे से होगी, इसके वेट बहुत अच्छे से किए जाएंगे, डिजिटल वे वो ब्रिज यहाँ पे लगाए जाएंगे जिससे एक वेइंग स्केल भी अच्छे से काम करेगी, वे ब्रिज भी अच्छे से काम करेंगे, यानी इसका जो भी वजन गिनना है या फिर जिसका इसका जो भी वेट गिनना है वो भी काफ़ी अच्छे से गिनना हो जाएगा। उसी के अलावा बहुत ईजी एडवांस्ड इक्विपमेंट्स भी यहाँ पे लगाए जाएंगे और रियल टाइम ऑनलाइन इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी किसी भी कमोडिटी के प्राइस के बारे में। बायर सेलर जो होते हैं वो बहुत सारी चीज़ों को देख पाएंगे, ज़्यादा चीज़ें उनको पता चलेगी, ज़्यादा ऑप्शंस उनको पता चलेंगे और ट्रांसपेरेंसी आएगी ट्रेड में, क्या हो रहा क्या नहीं ये पता चलेगा। पेमेंट में ट्रांसपेरेंसी आएंगी क्योंकि ऑनलाइन पेमेंट मोड्स भी यहाँ पे आपके पास रहेंगे, आपको कैसे पेमेंट करना है, आपको कार्ड से करना है, आपको जैसे कि आप यूपीआई यूज़ कर सकते हैं, ऐसे काफ़ी सारे भी आपको ऑप्शन यहाँ आपको देखने मिलेंगे। और मंडी ऑपरेशन जो होगा डिजिटलाइजेशन के चलते एफिशिएंसी भी बढ़ जाएगी, उसमें एफिशिएंट हो जाएंगे। चैलेंजेस पर इसमें कुछ ना कुछ रहेंगे, जैसे सबसे पहला चैलेंज है इंटरनेट कनेक्टिविटी। तो इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं होती है काफ़ी सारे गाँव में, उस कारण बहुत सारे फार्मर्स ट्रेडर्स यहाँ कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। फार्मर जो होते हैं वो फिजिकल ट्रेडिंग में ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं क्योंकि इतने सालों से वही कर रहे हैं और उनको ऑनलाइन जाने में थोड़ा प्रॉब्लम भी लगता है क्योंकि उनको लगता है कि फिर ट्रांसपोर्टेशन का मैं क्या करूँगा, मेरा जो प्रोड्यूस है उसके, तो ये ट्रांसपोर्टेशन को लेके इशू हो जाएगा, कोई मुझसे खरीद तो लेगा बट भाई लेके तो मुझे पहुँचाना पड़ेगा, तो ये सब किस तरह से करूँगा। या फिर बहुत स्मॉल परसेंटेज जो है टोटल मंडीज़ के वो ई नैम पे कनेक्ट हुई है, तो ये सब तक पहुँची नहीं अब तक, ये इसके कहीं ना कहीं चैलेंजेस है। I hope कि ये जो चैलेंजेस है इसको गवर्नमेंट जल्दी ही पूरा कर लेगी। तो इस तरह से ई नैम जो है ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप ट्रेडिंग कर सकते हैं और इसका जो करंट अफेयर था, इसका जो सोर्स था वो था फाइनेंशियल एक्सप्रेस। अब अगला जो हमें करंट अफेयर देखने मिल रहा है इसमें हमें इंडियन ग्रे वुल्फ देखने मिल रहा है। इसका सिलेबस जाता है एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी में। रिसेंटली इंडियन ग्रे वुल्फ जो होता है इसकी साइटिंग हुई है नेशनल चंबल सेंचुरी में, एनसीएस में। बैकग्राउंड यही है कि एनसीएस जो है ये उत्तर प्रदेश में है। अब ये इंडियन ग्रे वुल्फ है क्या ये देख लेते हैं। इसका साइंटिफिक ना, नाम जो है वो है कैनिस ल्यूपस पैलिपस करके, ये इसका साइंटिफिक नाम है। उसी के साथ साथ आपको ये बता दूं कि इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट से तो इसराइल तक ये पाया जाता है। तीन हज़ार एनिमल्स इंडिया में हैं। और दूसरी बात ये है कि इसके सब स्पीसीज जो हो, ये ग्रे वुल्फ का ही एक सब स्पीसी है जो कि साउथ वेस्ट एशिया में पाया जाता है और वहाँ से इंडियन सब कॉन्टिनेंट तक पाया जाता है। इसकी जो साइज़ है वो एक हम कहेंगे in middle between Himalayan and Arabian wolf जो होती है उसके आसपास इसकी साइज़ आपको देखने मिलती है। बट ये ये अगर देखोगे तो ये वार्मर क्लाइमेट में भी रह सकता है और रहता है वार्मर क्लाइमेट्स में। तो यहाँ पे विंड कोट जैसे, विंटर कोट जैसी चीज़ें यहाँ पे आपको नहीं देखने मिलती है इसके ऊपर, क्योंकि जो वुल्फ ठंडी जगह रहते हैं उनके ऊपर आपको विंटर कोट जैसी चीज़ें देखने मिलेगी। इंटरमीडिएट साइज जो है टिबेटियन और अरेबियन वुल्फ के बीच में इसकी होती है, यानी वही है टिबेटियन और अरेबियन वुल्फ भी देखोगे तो उनके भी जो साइज़ है उसके इन बिटवीन इसकी साइज़ होती है। ये नॉक्टर्नल है, यानी रात में काम करते हैं और ये हंट करते हैं डस्क टू डॉन, यानी हम कहेंगे अंधेरा का समय जब होता है तभी ये कहीं ना कहीं हंटिंग करते हैं, यानी सुबह होने तक हंटिंग होगी, डॉन तक ये हंटिंग करेंगे।
तो इंडियन वुल्फ जो होते हैं वो जो एरियाज़ में रहते हैं वहाँ जहाँ स्क्रब होते हैं वहाँ पाए जाते हैं, ग्रासलैंड जहाँ होते हैं वहाँ पाए जाते हैं, सेमी एरिड रीजन में जहाँ पे थोड़ा हम कहेंगे वेजिटेशन कम होता है वहाँ पाए जाते हैं। तो एक तरह से पेस्ट्रल एग्रो इकोसिस्टम में ये पाए जाते हैं, तो ये आपको यहाँ पे पता चलता है। उसी के साथ साथ आपको ये बता दूं कि ब्लैक बक भी आपको कहीं ना कहीं पढ़ के रखना, ये भी कुछ टाइम पहले न्यूज़ में था और इसको आप अच्छे से पढ़ के रखिएगा, तो ब्लैक बक भी इस पे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें इंडियन ग्रे वुल्फ की, तो आईयूसीएन स्टेटस इसका है least concern. Wild life protection act के ये शेड्यूल वन में डाला गया है, साइट्स में अपेंडिक्स वन में डाला गया है। तो इस तरह से इंडियन ग्रे वुल्फ जो न्यूज़ में रहा है उसका सोर्स था the Times of India. Next current affair की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट Current Affairs में आपको एक रिवर देखने मिल रहा है जिसका नाम है मेकोंग रिवर। ज्योग्राफी से रिलेटेड ये कहीं ना कहीं Current Affairs है। तो रिसेंटली डैम प्रोजेक्ट जो है मेकोंग रिवर में इन लाओस, इस कारण काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स जाने की संभावना है। तो हम कहेंगे एक बार ये कंप्लीट अगर हो जाता है तो प्रोजेक्ट जो होता है वो मोर देन 500 फैमिलीज को डिस्प्लेस कर देगा और इम्पैक्ट करेगा 20 गाँव पे, ये आपको देखने मिलेगा। तो सोचिए 500 फैमिलीज और 20 गांव इस पे इम्पैक्ट होने वाला है, इतने लोगों को वो जगह छोड़नी पड़ेगी जब ये मेकोंग रिवर पे एक डैम बनाया जाएगा। तो मेकोंग रिवर न्यूज़ में आ गई, इसलिए हमें उसे पढ़ना होगा। मेकोंग रिवर की बात करें तो ये आपको मेकोंग रिवर देखने मिलेगा, जैसे लाओस से होते थाईलैंड, कंबोडिया, वियतनाम, बहुत लंबा डिस्टेंस कवर करते हैं मेकोंग रिवर। अब मेकोंग रिवर जो होती है ये एक ट्रांस बाउंड्री रिवर है ईस्ट एशिया की। अभी आपको ट्रांस बाउंड्री यानी मैंने बताया कि काफ़ी सारे अलग अलग देश की बाउंड्री को ये कवर कर रही है साउथ ईस्ट एशिया की। इन द वर्ल्ड ये ट्वेल्थ लॉन्गेस्ट रिवर है, तो ये ट्वेल्थ लॉन्गेस्ट रिवर और थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर है ये एशिया की, ये आपको देखने मिलता है। टिबेटन प्लेटू से ये निकलती है, China, Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, Vietnam से होते हुए ये गुजरती है और फिर ये समुंदर को आके मिलती है। आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि ये किस सॉरी समुद्र नहीं, किस ओशन को आके मिलती है। तो एक्सट्रीम सीजनल वेरिएशंस जो होते हैं इसके फ्लो में देखने मिलते हैं और हम कहेंगे वाटरफॉल्स इसमें काफ़ी सारे हैं। मेकोंग, इससे नेविगेशन काफ़ी डिफिकल्ट है, आप इससे एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए यूज़ नहीं कर सकते नदी को। तो लोअर मेकोंग रीजन जो होता है वहाँ पे हिस्टोरिकल और कल्चरल हेरिटेज है, काफ़ी अच्छा है, कनेक्शन है इंडियन इंडिया के एंशियंट रिवर सिविलाइजेशंस के साथ। इसके थ्रू लोग जो है व्यापार करते थे, आना जाना भी करते थे। रिवर जो होती है यहाँ पे मेजर ट्रेड रूट्स देखने मिलते हैं वेस्टर्न चाइना से, तो हम कहेंगे साउथ ईस्ट एशिया तक। और मेकोंग रीजन जो होता है ये टूरिज्म के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है, एजुकेशनल एक्सचेंजेस यहाँ पे हैं, कोऑपरेशन है जैसे कि साइंस और टेक्नोलॉजी जैसे भी सेक्टर्स में इसे देखने मिलता है, इसे देखा जाता है। तो इस तरह से ये काफ़ी एक अलग से आपको रिवर देखने मिलती थी जो काफ़ी सारे देशों से होके जाती थी, बट इस पर अब डैम बन रहा है तो काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स जाने वाले हैं, इसलिए ये न्यूज़ में रही हैं और इसका जो सोर्स था वो था द हिंदू। तो चलिए अब आज के जो Current Affairs है उसके रिलेटेड जो एमसीक्यू जैसे सॉल्व करें। सबसे पहले आपको एक साइड दिए होंगे कॉलम में रिवर और दूसरे साइड दिया होगा ओरिजिन। आपको करेक्ट पेयर्स कौन से वो ढूंढना है। पहला है यमुना और ओरिजिन है गंगोत्री, फिर नर्मदा अमरकंटक हिल्स, वाइगाई करके है और ये है छोटा नागपुर प्लेटो। कितने ऑप्शंस यहाँ दिए हुए करेक्ट हैं? तो सबसे पहले आपको ये जो भी ऑप्शन आपको करेक्ट लग रहे हैं उसे आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, only one, only two, all three या नन। उसके बाद दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो दूसरा क्वेश्चन है वो है, वहाँ दो स्टेटमेंट दिए हैं, एक है international agency energy agency IEA, इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1974 में। स्टेटमेंट टू कहता है इसका हेडक्वार्टर जो है था न्यूयॉर्क में। सही आपको स्टेटमेंट ढूंढना है, सही ऑप्शन आपको ढूंढना है। पहला है कि दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और जो स्टेटमेंट टू है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है स्टेटमेंट वन का। दूसरा है दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और स्टेटमेंट टू ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है स्टेटमेंट वन का। तीसरा है स्टेटमेंट वन करेक्ट है, स्टेटमेंट टू इनकरेक्ट है। चौथा है स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट है, स्टेटमेंट टू करेक्ट है। तो तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा जो क्वेश्चन था वो था with reference to Indian grey wolf consider the following statements. First है it is the subspecies of grey wolf found in South West Asia to the north Indian to the Indian subcontinent. ये नॉक्टर्नल होते हैं यानी रात में काम करते हैं। ये अपेंडिक्स टू में है साइट्स के। कितने और स्टेटमेंट्स यहाँ करेक्ट है? Two only, one two and three, one and two only या फिर थ्री ओनली। तो जो सेवन फरवरी उसके जो क्वेश्चंस पूछे थे उसके आंसर है क्वेश्चन वन का ए, क्वेश्चन टू का बी और क्वेश्चन थ्री का ए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक जरूर करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको रेगुलरली मिलते रहे। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो आप फेसबुक पेजेस जो है मेरे उनको भी फॉलो और लाइक कर सकते हैं, Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन। अगर आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई भी डाउट पूछना चाहते हैं तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज के थ्रू इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। मुझे फॉलो कीजिए Shreyas Badiye the peace lover पर, आपको आपके सवालों के जवाब भी मिलते रहेंगे। उसी के साथ साथ अगर आप मुझे मेल करना चाहें तो Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। और अगर आप और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो आप मेरे एकेडमी shreyas ias academy के जो अकाउंट है इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे वहाँ भी उसे फॉलो करके मुझे सपोर्ट दिखा सकते हैं। मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much for being here. Take care and have a very good day.